हेलो IGNOU स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे MGPE 8 का सैम्पल क्वेश्चन आंसर PDF जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है। इस PDF में हम आपके लिए 30 क्वेश्चंस विद आंसर लेकर आए हैं जो कि तीन सेटों में दिया गया है। एक सेट में टोटल 10 क्वेश्चन होंगे और ये सेट बिल्कुल उसी तरीके से तैयार हुए हैं जैसे कि आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो अगर आपके पास कोई भी स्टडी मटेरियल अवेलेबल ना हो तो आप केवल इसे भी पढ़ लेते हैं तो एग्ज़ाम क्लियर होने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये सारे ही क्वेश्चन आंसर आपके सिलेबस के ही अकॉर्डिंग प्रिपेयर किए गए हैं। तो इसे आप ध्यानपूर्वक ज़रूर देखें। और अगर आप बाकी सब्जेक्ट का MPS second year का वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां जाकर आप चेक कर सकते हैं या आप हमारे चैनल पे भी जाके देख सकते हैं। वीडियो देखने के बाद आप चाहें तो इसके PDF को परचेस कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ स्क्रीन पे आपको हमारा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर शो हो रहा होगा। चलिए एक एक करके इन क्वेश्चंस को देखते हैं, ताकि आप इस PDF को परचेस ना भी करें तो इन क्वेश्चंस को जरूर नोट कर लें। पहला क्वेश्चन आपका हो सकता है, भारत में उत्तर युद्ध काल में शांति अध्ययनों एवं शोध के विकास को रेखांकित कीजिए। तो उत्तर युद्ध काल, युद्ध काल के बाद की बात कर रहा है कि शांति अध्ययनों के लिए कौन-कौन से शोध किए गए और क्या-क्या यहाँ पे नीतियाँ अपनाई गई, उसके बारे में आप लिखेंगे। सेकंड क्वेश्चन हो सकता है आपका, संघर्ष मानव के आंतरण में नहीं होता, यह व्यक्ति के बाहरी कारकों पर निर्भर करता है, अभिव्यक्त कीजिए। तो देखिए, संघर्ष यानी कि जो दो व्यक्ति या समाजों में संघर्ष होता है तो ये व्यक्ति के अंदर की अपनी धारणा नहीं होती, बल्कि जो बाहरी कारक होते हैं उसके ऊपर निर्भर करता है। इसी वाक्य को आपको स्पष्ट करना है। तो ऐसे कौन-कौन से बाहरी कारक है जो संघर्ष को उत्पन्न करवाते हैं, इसको आप एक्सप्लेन करेंगे। क्वेश्चन थ्री हो सकता है आपका, मध्यस्थता के चरणों के क्रम की विवेचना कीजिए। तो मध्यस्थता, देखिए, जब दो लोगों या दो समाजों में या दो स्थितियों में विवाद उत्पन्न होता है तो एक व्यक्ति उसमें मध्यस्थता करके उस विवाद को सुलझाने का प्रयास करता है, उसे संबंधित ये आपका यहाँ क्वेश्चन बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो आपसे पूछ सकता है, सत्याग्रह संघर्ष समाधान का एक व्यवहार्य स्वायत्तता उत्पन्न करने वाला तरीका है, व्यवहार स्पष्ट कीजिए। तो सत्याग्रह के द्वारा किस प्रकार से संघर्ष को समाधान किया जा सकता है, इस बारे में आप बताएंगे। क्वेश्चन फाइव हो सकता है आपका, गांधी के जीवन और दर्शन में अनशन के महत्व को समझाइए। तो गांधी के जीवन में हम देखते हैं उन्होंने जितने भी विरोध आंदोलन किए वहाँ पे इनका अनशन देखने को मिलता है, भूख हड़ताल देखने को मिलती है। तो इसका क्या योगदान रहा, तो इसको आप लिखेंगे। कोई केवल आप बुक्स के पॉइंट ही ना लिखें, क्योंकि देखिए बुक्स में तो आपको केवल पॉजिटिव पॉइंट्स गिना दिए जाएंगे, लेकिन वर्तमान परिस्थितियों को अगर हम देखें तो अनशन या उसका बिल्कुल बहुत ज़्यादा भी अब सार्थक परिणाम देखने को नहीं मिलते हैं। तो दोनों ही आप पॉइंट्स को डिस्क्राइब करेंगे।
अगला हेडिंग हो सकता है आपका यह क्वेश्चन, सहनशीलता तथा सौहार्द की अवधारणाओं को परिभाषित कीजिए तथा समझाइए कि शांति को प्राप्त करने के लिए ये क्यों महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन सेवन हो सकता है शांति सेना क्या है। तो शांति सेना देखिए झगड़ों और जो विवाद है उनके निपटारे के लिए भेजा जाता है। तो यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे और राष्ट्रीय स्तर पे दोनों समय शांति सेना का उपयोग किया जाता है, जो कि स्थितियों को सुधारने और जो संघर्ष की स्थिति है उसको रोकने का प्रयास करता है। क्वेश्चन एट हो सकता है आपका, शांति के अध्ययन के कार्यात्मक दृष्टिकोण की व्याख्या कीजिए। तो इसका भी आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्वेश्चन नाइन है आपका, संधि वार्ता क्या है, संधि वार्ता को प्रारंभ करने की शुरुआती कदमों की व्याख्या कीजिए। तो देखिए संधि वार्ता तब की जाती है जब विवाद को शांतिपूर्ण तरीके से एक टेबल पर बैठ के दोनों ही देशों या दोनों पक्षों के बीच में संधि करा दिया जाए, समझौता करा दिया जाए, तो उसी से संबंधित आपका ये क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन है आपका चिपको आंदोलन का। इस प्रकार से आपका ये सेट वन कंप्लीट होता है। अगर आपको सेट टू और सेट थ्री का सॉल्यूशन चाहिए तो आप इस पीडीएफ को परचेज कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।